युवावस्था के दौरान स्कूल और कोचिंग सेंटर के प्रति हीरा के नए विचार पाए। हीरा के शरीर में अब युवावस्था के दौरान कई बदलाव आ गए हैं। शारीरिक परिवर्तनों में ऊंचाई, वज़न, मांसपेशियों जैसे क्षेत्रों में शारीरिक वृद्धि और चेहरे के आसपास मुहासे, दाढ़ी का बढ़ना, आवाज़ में बदलाव, अप्रत्याशित इरेक्शन, हस्तमैथुन करना शामिल है। भावनात्मक विकास में नई रुचियाँ विकसित करना, दोस्तों के साथ अधिक समय बिताना, व्यक्तिगत दिखावे पर ध्यान देना और लोगों के प्रति आकर्षित होना शामिल है। इस उम्र में पसंद और दिनचर्या भी बदल जाती है। ये उम्र में बुरी आदतें लग जाती है। हम लोगों को चिढ़ाना या धमकाना देखते हैं। कई लोग नशीली दवाओं, तंबाकू, शराब, सिगरेट जैसे हानिकारक पदार्थों का सेवन करने में लगते हैं। नशे की लत वाले गेम खेलने, गैजेट्स पर अत्यधिक समय बिताना इस उम्र के कुछ जड़बड़ लक्षण है। अधिक वयस्क सामग्री का उपभोग करना, पैसे चुराना और चीज़ें छिपाना भी लोग करते हैं। पूर्ण विराम सौभाग्य से हीरा के समय में गैजेट विकसित नहीं हुए थे और सौभाग्य से वह इन कोई भी बुरी आदतों में नहीं पड़ा। आइए देखें कि हीरा का नज़रिया स्कूल और कोचिंग के प्रति कैसे बदल गया। हीरा समय पर उठ के, नहा के, अच्छे कपड़े पहन के स्कूल जाता था। पूर्ण विराम पहले उसका परिवहन माध्यम रिक्शा था, लेकिन अब वह साइकिल से जाने लगा था। पूर्ण विराम वह अपनी साइकिल का अच्छे से ख्याल रखता था, जैसे कि ठीक से सफ़ाई करना, टायरों में उचित हवा और पैडल ब्लेड्स में ग्रीस लगाना। ऊपर घटी घटनाओं के कारण स्कूल के प्रति हीरा के विचारों में भारी बदलाव आया, लेकिन वह इसे व्यक्त नहीं कर सका और भ्रम, शर्म और फैसले के डर के कारण उन्हें अंदर ही दबाए रखा। विपरीत लिंग के प्रति हीरा की नज़रें और भावनाएँ बदल गईं। पहले वह उन्हें साथी इंसानों के रूप में देखता था, अब उसकी टिप्पणियाँ उनके चेहरे, उनकी मुस्कुराहट, उनकी आँखों, उनकी नाक, उनके होठों, उनकी आवाज़, उनके हाथों और थोड़ा उनके स्तन, उनके आत्मविश्वास आदि पर अधिक होती थी। युवावस्था के दौरान भी बदलाव आते हैं, जैसे आवाज़ में बदलाव, स्तन का आकार बढ़ जाता है, रुचि बदल जाती है और चेहरा अधिक चमकदार हो जाता है। हीरा का अपने शिक्षकों के प्रति दृष्टिकोण भी बदल गया। वह स्वयं को उनके प्रति आकर्षित महसूस करने लगा और अच्छे चरित्र के लिए प्रशंसा पाने तथा उन्हें प्रभावित करने के लिए अच्छा व्यवहार करना चाहता था। उसे बहुत अच्छा महसूस होता जब उसे कोई ज़िम्मेदारी या कार्य सौंपा जाता। उसने कड़ी मेहनत से पढ़ाई की, अच्छा स्कोर किया और बेहतर हुआ। वह खेलों में भी अच्छा खेलता था। उसी तरह स्कूल के बाद कोचिंग के दौरान वह अपने दोस्तों के साथ खड़ा होता था और खेल, जीवन, रुचियों, पढ़ाई आदि के बारे में बात करता था। वह खड़ी सभी लड़कियों की ओर देखता था और उसे कुछ लड़कियों की ओर आकर्षित पाता था उनमें से, लेकिन कभी कोई लापरवाही नहीं करता था या परेशान नहीं करता था। पूर्ण विराम कुछ लड़कियाँ अपने कार्यों में इतनी उन्नत थीं कि वे साइकिल या बाइक पर एक साथ जाती थीं और एक साथ पानीपुरी, स्नैक्स, चिप्स खाती थीं और हंसती थीं और साथ में क्वालिटी टाइम बिताती थी। हीरा यह सब देखता था। कुछ दोस्तों कूल बनने के लिए सिगरेट पीते थे और चंचल सुपारी खाते थे। पूर्णविराम उसके और लड़कियों के बीच बेवजह यौन तनाव था, लेकिन वह उनसे दूर रहता था और दोस्तों, पढ़ाई और प्रकृति से अपना ध्यान भटकाता था। ध्यान दें, यौवन के दौरान हार्मोनल परिवर्तनों के कारण लड़कों और लड़कियों के शरीर में क्रमशः टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन का स्राव होता है, जिससे शरीर के साथ साथ भावनात्मक परिवर्तन भी होते हैं। बेहतर कल्याण के लिए बच्चों को इसके बारे में शिक्षित किया जाना चाहिए और सम्मानजनक तरीके से आराम से बात करनी चाहिए ताकि वे इसके पीछे के विज्ञान को समझ सकें और उन्हें सभी भ्रमों से बचने और नैतिक तरीके से व्यवहार करने में मदद मिल सके। यौन तनाव मुख्य रूप से बच्चों में इसी उम्र से उत्पन्न होता है और दुख की बात है कि उनमें से अधिकांश इसका सामना करते हैं और समय-समय पर अपनी क्षणिक प्रतिक्रिया के अनुसार स्वयं ही कार्य करते हैं।